नमस्कार, आप देख रहे हैं Easy shiksha. मैं हूं आपके साथ वंशिका चौहान। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की कहानी की, जिसका शीर्षक है किसकी भैंस। पेवरा गांव के एक किसान ने अपने लिए एक भैंस खरीदने की सोची। वह एक दिन सुबह शहर चला गया। शहर का रास्ता बहुत ही लंबा था और घने जंगल से जाना पड़ता था। शहर में भैंस खरीदने के बाद वह घर की ओर रवाना हुआ। सुनसान रास्ते में वह पैदल ही चला जा रहा था। बीच रास्ते में उसे एक चोर मिला। उसके हाथ में मोटा डंडा था और शरीर से भी वह अच्छा तगड़ा था। उसने किसान को देखते ही कहा, क्या भाई, आजकल खेत में बहुत कमाई हो रही है, पर कोई बात नहीं, ये भैंस तो अब मेरे साथ ही जाएगी। किसान ने झट से कहा, क्यों भाई, ये तो मैंने खरीदी है। चोर बोला, तो जो कहा है वो करो, भैंस छोड़कर चुपचाप यहाँ से चलते बनो, वरना लाठी देखी है, तुम्हारी खोपड़ी के टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। तब तो किसान का गला सूख गया। हालांकि शारीरिक बल में वह चोर से कम नहीं था, पर खाली हाथ वह करे भी तो क्या करे। विपरीत समय में बुद्धि बल काम आया। किसान बोला, ठीक है भाई, भैंस भले ही ले लो, पर किसान की चीज यूं छीन लेने से तुम्हें पाप लगेगा। बदले में कुछ देकर भैंस लेते तो पाप से बच जाते। चोर बोला, यहाँ मेरे पास देने को क्या है? किसान ने झट से कहा, और कुछ ना सही लाठी देकर भैंस का बदला कर लो। चोर ने खुश होकर लाठी किसान को पकड़ा दी और भैंस पर दोनों हाथ रखकर खड़ा हो गया। तभी किसान कड़क कर बोला, चल हट भैंस के पास से, नहीं तो अभी तेरी खोपड़ी तोड़ दूंगा। चोर ने पूछा, क्यों? किसान बोला, क्यों क्या, जिसकी लाठी उसकी भैंस। चोर को अपनी बेवकूफी समझ आ गई और उसने भैंस को वहीं छोड़कर वहां से भाग जाना ही सही समझा। तो बच्चों, हमें इस कहानी से शिक्षा मिलती है कि जिसमें अकल है उसी में ताकत है। इसलिए बच्चों, आज आप सभी को चित्र बनाना है किसान और उसकी भैंस का, और हमें भेजना है हमारे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर आपको हमारी आज की कहानी पसंद आई हो तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए हमें सब्सक्राइब करके। धन्यवाद।